Karbi युवा महोत्सव में उपस्थित आसाम के मुख्यमंत्री डॉक्टर हिमंत बिस्व शर्मा जी, KARBI ANGLONG AUTONOMOUS COUNCIL के chief executive member Shri Tuliram Ronghang ji, deputy speaker doctor Numal Momin ji, Karbi king Shri Longsing Ronghang ji, Shri Chandra Singh Kro ji, president Karbi cultural society, जनप्रतिनिधिगण, कार्बी कल्चरल सोसाइटी के पदाधिकारीगण, गणमान्य अतिथियों, देवियों और स्वजनों, नमस्कार, करदम। मैं आप सभी को KARBI YOUTH FESTIVAL के स्वर्ण जयंती महोत्सव की हार्दिक बधाई देती हूँ। जब मुख्यमंत्री महोदय ने मुझे इस आयोजन के आने का आमंत्रण दिया तो मुझे सहज ही महसूस हुआ कि ये युवा महोत्सव अत्यंत महत्वपूर्ण है और मुझे इस समारोह में भाग लेना ही है। आज मैं व्यक्तिगत रूप से आपसे नहीं मिल पा रही हूँ, लेकिन मुझे वर्चुअल माध्यम से आपसे जुड़ने का अवसर मिला है। वर्ष उन्नीस सौ चौहत्तर में प्रतिवर्ष आयोजित हो रहा ये युवा महोत्सव अब आसाम ही नहीं बल्कि पूरे देश का कल्चरल कैलेंडर में एक महत्वपूर्ण आयोजन के रूप में अपना स्थान बना चुका है। मेरा विचार में कार्बी आंगलोंग का ये युवा महोत्सव एक प्रकार से भारत के स्वर्णिम भविष्य का महोत्सव भी है। इस युवा महोत्सव को आयोजन करने के लिए मैं आसाम के मुख्यमंत्री डॉक्टर हेमंत बिस्व शर्मा जी, KARBI ANGLONG AUTONOMOUS COUNCIL तथा असम राज्य सरकार और कार्बी आंगलोंग जिले के सभी अधिकारियों और कर्मचारियों की सराहना करती हूँ। विलुप्त हो रही जनजातीय कलाओं तथा परंपराओं के संरक्षण के लिए कार्बी कल्चरल सोसाइटी की गतिविधियों की भी मैं प्रशंसा करती हूँ। ये युवा महोत्सव कार्बी जनजातीय समुदाय की सांस्कृतिक विरासत के संरक्षण को प्रोत्साहित करने के साथ-साथ अन्य समुदायों के साथ मिलजुल कर विविधता का उत्सव मनाने का भी अवसर है। अतीत की दुखद स्मृतियों से मुक्त होकर उत्साह एवं ऊर्जा के साथ प्रगति पथ पर आगे बढ़ने में इस युवा महोत्सव की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। मुझे बताया गया है कि ये युवा महोत्सव पूर्वोत्तर क्षेत्र का अपनी तरह का सबसे बड़ा आयोजन है। मुझे ये जानकर प्रसन्नता हुई है कि इस महोत्सव में नृत्य, संगीत, खान पान, खेल कूद, कला और शिल्प तथा परिधानों की शोभा का सुंदर प्रदर्शन तो होता ही है। यहाँ साहित्यिक गतिविधियों तथा सांस्कृतिक प्रतिस्पर्धाओं का आयोजन भी होता है। इस प्रकार इस महोत्सव द्वारा यहाँ के लोगों, विशेषकर युवा वर्ग में निहित प्रतिभा को बहुआयामी एवं कलात्मक अभिव्यक्ति मिलती है। मुझे बताया गया है कि इस महोत्सव में परंपरा और आधुनिकता का सुविचारित समावेश किया जाता है। यह जानकर मुझे प्रसन्नता हुई है कि लगभग पाँच हजार युवा प्रतिभाओं ने इस महोत्सव में आयोजित प्रतिस्पर्धाओं और कार्यक्रमों में हिस्सा लिया है। मुझे विश्वास है कि यहाँ बड़ी संख्या में उपस्थित युवक और युवतियाँ और आसपास के क्षेत्र के सभी युवा अपनी प्रतिभा और परिश्रम से आसाम राज्य की पूर्वोत्तर क्षेत्र की और पूरे देश की प्रगति में अपना अमूल्य योगदान देंगे। देवियों और स्वजनों, जनजातीय अस्मिता कितनी महत्वपूर्ण होती है, ये स्वयं मैंने अपने जीवन में अनुभव किया है। इस प्रकार के उत्सव जनजातीय अस्मिता को प्रदर्शित भी करते हैं और उसे मजबूती भी बनाते हैं। मैं यहाँ उपस्थित सभी जनजातीय बेटे बेटियों को विशेष बधाई और आशीर्वाद देती हूँ। मैं ये मानती हूँ कि जब युवा पीढ़ी सही दिशा में सही सोच के साथ आगे बढ़ती है तो समग्र विकास तेजी से होता है। ये बहुत खुशी की बात है कि इस क्षेत्र के युवा शांतिपूर्ण तरीके से विकास की मुख्य धारा को अपना योगदान देने के लिए तत्पर है तथा सक्रिय है। देवियों और स्वजनों, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी सहित हमारे राष्ट्र निर्माता और संविधान निर्माता वैश्विक दृष्टिकोण और परंपरागत भारतीय जीवन मूल्यों के समन्वय को प्रोत्साहित करते थे। वे चाहते थे कि हमारे युवा विश्व की आधुनिक उपलब्धियों के आयामों को अपनाए। साथ ही वे इस बात को लेकर भी सचेत थे कि हम विदेशी प्रभाव तथा आधुनिकता के दबाव में भारतीय संस्कृति और अपने शाश्वत जीवंत मूल्यों को भी मजबूती के साथ अपनाए रखें।
आधुनिक विकास के साथ साथ स्थानीय जनजातीय पहचान को बनाए रखने के उद्देश्य से पूर्वोत्तर क्षेत्र के असम, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा के कुछ जनजातीय इलाकों के लिए संविधान के भाग 10 और छठी अनुसूची में विशेष प्रावधान समाहित किए गए हैं तथा स्वशासन की व्यवस्था सुनिश्चित की गई है। इस प्रावधान के लिए सभी देशवासी लोकप्रिय गोपीनाथ बोरदोलोई तथा बाबा साहेब डॉक्टर बी आर अंबेडकर के सदैव कृतज्ञ रहेंगे। कार्बी लोक संगीत के दिव्य गुरु रंगसिन सार्पो, कार्बी समुदाय के महानायक थोंग नोकबे तथा कार्बी समुदाय के जन जन के हृदय में बसे कचीर रोंगहांगपी की मूर्तियां इस परिसर में स्थापित की गई है। ऐसी विभूतियों का सम्मान करके आप सब अपने परंपराओं का संरक्षण और संवर्धन कर रहे हैं। इसके लिए मैं आप सबको साधुवाद देती हूँ। मुझे ये जानकर प्रसन्नता हुई है कि कार्बी आंगलोंग सहित असम के सभी अनुसूचित क्षेत्र में राज्य सरकार तथा ऑटोनॉमस काउंसिल समग्र विकास के लिए प्रतिबद्ध होकर पूरे तालमेल के साथ काम कर रही है। मुझे ये जानकर खुशी हुई है कि इस क्षेत्र की कनेक्टिविटी को बेहतर बनाने के लिए राज्य और केंद्र सरकारों द्वारा विभिन्न योजनाओं के तहत निरंतर कार्य किया जा रहा है। देवियों और सज्जनों, मुझे विश्वास है कि ये कार्बी युवा महोत्सव निरंतर और अधिक प्रभावी तथा लोकप्रिय होता जाएगा। ये महोत्सव भारत के प्रमुख लोक उत्सव के रूप में और भी बड़े पैमाने पर लोगों को आकर्षित करेगा। कार्बी आंगलोंग और पूरे असम सहित समस्त पूर्वोत्तर क्षेत्र की ऊर्जा के प्रभावशाली उदाहरण के रूप में से इस महोत्सव की प्रतिष्ठा निरंतर बढ़ती रहेगी। इसी मंगल कामना के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।